दोस्तों, दो दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें एक्शन के बारे में बताया था, एक्शन एक काम अनेक। और उस वीडियो में बहुत सारी कमेंट ऐसी आ रही है जैसे कि एक्शन डाउनलोड नहीं हो रहा, एक्शन पूरी तरह से काम नहीं कर रहा, तो काफ़ी सारी कमेंट आ रही है। तो हर कमेंट का तो मैं जवाब दे नहीं पाया, लेकिन उस एक्शन में थोड़ी सी कमी रह गई थी। और आज इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा एक्शन को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे लोड करना है। आपको सिर्फ वीडियो आठ दस मिनट की है, आपको वीडियो को पूरा देख लेना है ताकि आप अच्छे से समझ सको और बार बार कमेंट करने की ज़रूरत ना पड़े। अगर फिर भी आपको समझ में ना आए वीडियो देखने के बाद भी, तो आप मेरे Telegram पे जाके और इस एक्शन का लिंक वहाँ पे प्रोवाइड है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं, किस तरह से एक्शन काम करेगा, किस तरह से आपको लोड करना है, किस तरह से डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपको, जैसे कि मेरी ये वीडियो है मेरे चैनल की, इसी तरह की यही वीडियो आएगी जो अभी मैं बात कर रहा हूँ। इस वीडियो को नहीं, इस वीडियो पे नहीं जाना है, ये तो सिर्फ मैं एक डेमो के तौर पे यूज़ कर रहा हूँ। और आपको करना क्या है, वीडियो जैसे प्ले करते हैं और यहाँ से डिस्क्रिप्शन ऑन होता है, मोर पे क्लिक करेंगे और आपको इसी तरह की एक और आपको इसी तरह का एक्शन डाउनलोड फाइल का एक लिंक मिलेगा, गूगल ड्राइव का लिंक, जो आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आपको इस तरह के लिंक पे क्लिक करना है, इस वीडियो पे नहीं करना है आपको। कभी आप इस वीडियो पे कर दो, आज की डेट वाली वीडियो पे आपको क्लिक करना है। जैसे कि इस पे इस तरह से क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक अलग विंडो ओपन हो जाएगी। आपकी जीमेल आईडी ऑन होनी चाहिए और आप चाहे तो यहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिर चाहे तो ऊपर राइट साइड से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब ये एक्शन हमारा डाउनलोड हो चुका है, अब इसका कोई काम नहीं है, इसको कट कर देते हैं, इस वीडियो को भी कट कर देते हैं और Photoshop पे जाते हैं। यहाँ से विंडो में जाके एक्शन को ओपन करेंगे। अब जैसे आपने एक्शन को डाउनलोड कर लिया है तो एक्शन को यहाँ पे लोड करना है। तो आपको करना क्या है, यहाँ से भी जाके तीर के निशान पे और यहाँ से भी लोड एक्शन पे जा सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट भी फोल्डर में जाके और जिस नाम से एक्शन होगा, जहाँ भी आपने सेव किया होगा वहाँ पे जाके, और अब जैसे ये है कंप्लीट sk photos, इस तरह से आपका भी एक्शन मिलेगा। तो उसको माउस से पकड़ के और Photoshop में ला के छोड़ देना है।
यहाँ इस एक्शन में सबसे नीचे नीली पट्टी आ जाएगी, आपको दिखाई दे रही होगी यहाँ पे। ये हमारा एक्शन यहाँ पे आ चुका है। जैसे ही यहाँ इस प्ले के निशान पे क्लिक करेंगे तो ये एक्शन इस तरह से हमारा खुलेगा, लेकिन ये एक्शन यहाँ से काम नहीं करेगा। यहाँ से काम करने में बहुत टफ होगा। आपको इस एक्शन से काम करने के लिए करना क्या है, यहाँ डबल तीर पे जाना है ऊपर और यहाँ बटन मोड का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर देना है। आपके जितने भी अपने एक्शन होंगे और photoshop के जो अपने एक्शन होंगे वो सभी यहाँ पे इस तरह से दिखाई देंगे। लेकिन ये जो एक्शन होगा ये सबसे नीचे दिखाई देगा और ये यहाँ से शुरू होगा सिलेक्ट एंड क्लोज और प्रिंट पे जाके ख़त्म हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, इस तरह से ये एक्शन आने के बाद यहाँ पे इस तरह से दिखाई देगा select close paste high resolution of remove background. अब जैसे ये फ़ोटो है तो इसकी बैकग्राउंड को रिमूव करना है तो photoshop सेवन पॉइंट ज़ीरो में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जिससे कि हम एक क्लिक के साथ फ़ोटो की बैकग्राउंड को रिमूव कर सके। हाँ, ये लेटेस्ट वर्जन जो बाईस है तेईस है photoshop के लेटेस्ट वर्जन, उनमें वन क्लिक के साथ रिमूव हो जाती है, लेकिन उनमें भी कई बार मैनुअली तरीके से काम करना पड़ता है, परफेक्ट तरीके से वो भी रिमूव नहीं कर पाता। तो हमें रिमूव करने के लिए करना क्या है, सबसे पहले गूगल पे आएंगे और यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड सर्च करेंगे। यहाँ से पहली साइड को हम ओपन करेंगे और अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे और जिस फोटो की आप बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं उसको ओपन कर देंगे। ऑटोमेटिक ये यहाँ से बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगी। आप यहाँ देख सकते हैं ये बैकग्राउंड रिमूव हो चुकी है। ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन है, ये फ्री में डाउनलोड होगा और नीचे डाउनलोड एच डी है। अगर इसको एच डी में आपको डाउनलोड करना है तो इसके लिए आपको परचेज करना पड़ेगा। तो फ़िलहाल हम इसको ट्रायल वर्जन पे डाउनलोड करते हैं। यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो ये फ़ोटो डाउनलोड हो चुकी है। आप चाहे तो यहाँ डाउनलोड पे जाके यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं या फिर फोल्डर में जाके जहाँ भी हो वहाँ से इस तरह से photoshop में ओपन करेंगे। तो ये फ़ोटो हमारी इस तरह से यहाँ पे ओपन हो जाएगी और जैसे ही मैं इसको जूम करूँगा तो देखिए इसकी क्वालिटी बहुत ही कम हो चुकी है और ये हमारी फ़ोटो बिल्कुल परफेक्ट हाई रेजोल्यूशन में है, आप देखेंगे। लेकिन जैसे ही हमने रिमूव की है बैकग्राउंड को, ये हमारी क्वालिटी कम हो चुकी है। अब इसकी क्वालिटी को परफेक्ट रखने के लिए ये एक्शन बनाया गया है जिसमें ये लिखा है high resolution of remove background. अब हमें करना क्या है, इस ओरिजिनल फ़ोटो को क्रॉप टूल लेके और यहाँ पे फ्रंट इमेज पे क्लियर करना है एक बार।
इसका ये साइज़ यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ से हमें इसको सेलेक्ट एंड क्लोज कर देना है। जो एक्शन हमने तैयार किया है उसको सेलेक्ट एंड क्लोज करना है। ये हमारा सेलेक्ट भी हो जाएगा और क्लोज भी हो जाएगा। और इस फोटो को बड़ा करके पहले एक बार क्रॉप कर लेंगे पूरे को और एंटर करेंगे, इमेज का साइज़ बढ़ जाएगा। और अब नीचे ऑप्शन है पेस्ट का। अभी आप पहले देखेंगे ये फ़ोटो धुंधली दिखाई दे रही है और हम यहाँ पे पेस्ट करते हैं तो ये फ़ोटो हमारी बिल्कुल क्लियर फ़ोटो हो चुकी है। और अब हमारा high resolution of remove background का ऑप्शन है, इस पे हमें क्लिक करना है। तो देखिए हमारी जो ओरिजिनल इमेज है हाई रेजोल्यूशन वाली, उसकी बैकग्राउंड इस तरीके से रिमूव हो जाएगी। आप अच्छे से वीडियो को देखना ध्यान से। और इसके बाद है हमारा ऑप्शन फ़ोटो क्लीनर का। फ़ोटो को आपको अगर ज़्यादा साफ़ करना थोड़ा बहुत है तो यहाँ पे फ़ोटो क्लीनर पे क्लिक करेंगे। आप देखिए फ़ोटो लाइट हो चुकी है इस तरह से। और फ़ोटो लाइटिंग का एक ऑप्शन है हमारा, ये लेवल्स ओपन हो जाएगा। यहाँ से फ़ोटो को हम इस तरह से डार्क भी कर सकते हैं और ओके कर देंगे। इसके बाद नीचे है हमारा प्लेन बैकग्राउंड, यानी कि हमें फ़ोटो में बैकग्राउंड लगानी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम जौन सी बैकग्राउंड चाहे वो बैकग्राउंड यहाँ से ले सकते हैं। जिस कलर में हमें बैकग्राउंड यूज़ करनी है वो यहाँ पे लेंगे। मैं इसी को ले लेता हूँ जैसे, और ओके कर देंगे। और इसके बाद है हमारा ऑप्शन है डिलीट करंट लेयर। हम इसको जैसे डिलीट करंट लेयर पे करेंगे तो पीछे की बैकग्राउंड डिलीट हो जाएगी। आपको दूसरी बैकग्राउंड चाहिए तो फिर से क्लिक करके फिर से ले सकते हैं। और फिर है कंप्लीट, कंप्लीट पे क्लिक करेंगे। और इसके बाद है अगर हमें छः फ़ोटो बनाने हैं तो ए फोर की शीट पे हम छः passport photo बना सकते हैं इस एक्शन के ज़रिए। जैसे कि मैं क्लिक करता हूँ इस पर, यहाँ पे हमारा जो है एक क्रॉप का ऑप्शन आएगा। इसको हम माउस से इस तरह से बड़ा करेंगे, अपना पासपोर्ट साइज़ यहाँ से इस तरह से तैयार करेंगे और अब हमें एंटर प्रेस कर देना है। ए फोर की शीट पे ये हमारे छः फ़ोटो तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं छः फ़ोटो तैयार हो चुके हैं हमारे। और अगर हमें इनके डबल चाहिए, बारह चाहिए, अठारह चाहिए, चौबीस चाहिए, तो इसके नीचे एक्स्ट्रा ऐड फ़ोटो का एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करते जाना है।
बारह फ़ोटो, अट्ठारह, चौबीस, इस तरह से हमें जितनी भी फ़ोटो चाहिए एक्स्ट्रा ऐड फ़ोटो पे क्लिक करते जाना है। तो ये इस तरह से क्लिक हो जाएंगे, हमारे फ़ोटो तैयार हो जाएंगे ए फोर की शीट पे। अब है नीचे four by six sheet passport photo, और जैसे एक फ़ोटो ये है मेरे पास, तो हमें करना क्या है, जैसे इसकी बैकग्राउंड लगानी है हमें, तो सबसे पहले प्लेन बैकग्राउंड पे जाएंगे, ओके कर देंगे। और अब जैसे मुझे फोर बाई सिक्स की शीट पे फ़ोटो चाहिए तो यहाँ पे फोर बाई सिक्स की शीट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। हमारे सामने फिर से क्रॉप टूल का ऑप्शन आएगा। फ़ोटो को इस तरह से क्रॉप कर लेंगे और इंटर प्रेस कर देंगे। ये फोर बाई सिक्स की शीट पे तीन फ़ोटो तैयार होंगे। आप देखेंगे यहाँ पे तीन फ़ोटो है। हमें इनकी एक्स्ट्रा कॉपी करनी है तो एक्स्ट्रा ऐड फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, छः फ़ोटो हो जाएगी। फिर से क्लिक करेंगे नौ हो जाएगी, फिर से क्लिक करेंगे तो बारह फ़ोटो हो जाएगी। और इसी तरह सबसे नीचे प्रिंट का ऑप्शन, जैसे ही हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह से हमारा प्रिंटर ओपन होगा। यहाँ स्केल टू फिट मीडिया पे क्लिक कर देना है और पेज सेटअप पे जाके इसे लैंडस्केप की जगह पोर्ट्रेट पे क्लिक कर देना है। ओके करेंगे और यहाँ से प्रिंट पे क्लिक करके आपका जो प्रिंटर है उसको यहाँ इस तरह से सेलेक्ट करेंगे, जो सा भी आपके पास प्रिंटर है, और फिर तो आपके प्रिंट निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से एक्शन काम करेगा ये। और उम्मीद करता हूँ वीडियो में अच्छे से आप सीख पाए होंगे एक्शन किस तरह से डाउनलोड करना, किस तरह से सेव करना और किस तरह से इसको यूज़ करना है, सब अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। तो मिलते हैं इसकी नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you.